Hello everyone, welcome back तो अम्रा आस्टास्ते कोडिंगे जाम कोर्बो जाम कोर्तीसी ए वीडियो ते अम्रा Node.js आशर Hello World कोर्बो एबंग शेटा आमी दाखाबो कीवे बैस्वले कास्टा होच्छा To do that आमी आमादेर LearnMarn J.Depository इटा शेटा ओपन कोर्सी आगे जाए वीडियो और जाए एग्जम्पल गुला शब इखने आसा ठीकासा So अमी आटा फोल्डर बनाई फरस्ट है So नाम दे होच्छी गिया Nodes नामे ठीकासा So इखने आम रेक्टा आटा फोल्डर बनाई दिलाम होच्छी Hello World folder ठीकासा So CD दिले Hello World आशची एखनाम रखी कुर्भो एखनाम रेक्टा फाइल जो कुर्भो So अच्छा इटा नी आशाओ उची ताशुले इटा मोद्टे बूलो एगेसा Okay Okay Now we have Nodes तरमोद्धे Hello World Okay एखन इख हेलो वोल्डर मुद्धे आमा जोदे फाइल आट कुर्थे चाई कोई भबे करा थे कॉमांड दिये करा जाए क्लिक करे करा जाए क्लिक करे करे तेले आपने धुर्थे शूभी दा होबे So Node जर भीतो रहे Hello World Hello World दर मुद्धे रही क्लिक New File इटा नाम दिला मुद्धे गी आम्रा App.JS इखना आम्र दिला मुद्धे First Time on the line Console.log Hello World Okay Now इटा जोदिये आमी रान करते चाए क्यो रान कर भाँ First thing ho छे You have to understand ए-Code किन्तु Browser रे फितुर रान हो छेना यह definitely browser रे बाइर रेकोड इतना रेकोड यह रेकोड सी स्टेंड कोश्यन होच्छे है जे browser रेकोड रेकोड होए देन वी नीट सम शौफट्वेर और सम अधर रॉन टाइम वी शुट एक्जिक्ट इस फाइल अमादर खेत्वे इतरो नाम होच्छे आंसार होच्छे नोड आमी गतव पूर भी आपन दर के बोल सी जे नोड होच्छे आक्टा एक जे रॉन टाइम आगर वीडियो गला दे बोल सी तैना अमी जो नोड दिये इक नहीं हाइफन वी देह आमना देख्टर पाचि नोड रहा रहा बाटतो मन वर्शन आमार आसे 17.1 अमी जो दिये नोड उन्न वर्शन नाई in vm use hyphen, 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 lts सो आमी नोडे 16 वर्शन इच्छी सो आमी नोडे 16 वर्शन इच्छी सो आम्रा गता पर बे रिफ दी आश्छी इस एमनी चेंच को लांपू जहना अचुना अखर आमी चुदी अच्छी स्क्राबर का अपर्ला मुझौ आमी लिफ दी ने याक टस्क्कत स्क्क्राइब दी ही सो आप डग अप मैं enter dilemma you can see a consoler result hello virtual asia how about making the dilemma and the new date what will happen let's try one one more time there is a cryptic date so the first time the node is running the file and run the file and run the file and run the file and execute it and the node is executing the line by line but the node is V8 engine लेटर्स जाई ब्लोग गुला में पोर्सी औरा आशोले फूल जिन्दीशे लाइन बाइलाईन एक्जिक्ट कोरे ताना औरा इटाके सेमी गंपाईली कोरे तप रान कोरा शुरू कोरे so we can see that we can say that note first एक शाथे कंपाईली कोरे बाइनारी रूपरे रान कोरा शुरू कोरे so आम राट्टे एग्जाम्पल दिख्टे बारी एग्जाम्पल ठाओ छेरोकों आमी एक्षाने की कोरबो एटे एक्षाने देखानो अशले कोष्टो कर आमी जो धी नोट जे एसर सर्वर दे कही तकन देखानो शांभब एक्षाने पह उत्था को so अरग बार आन कोरी एलो वल्ट जिरी चोला श्चा so one by one एक्षाने होच्छा now let's go back to our slide and let's see what happens so we write हलो वल्ट and we say what's happening now now आम रज आगर एक्षम्पल वला देखसे तकासा एक्षम्पल गला देखसे demo देखसे so demo जो ध आमी चाही जेन आमी आमी एक हरने रन खरबो आमार जे ऐ computer एक computer एक चांसल एक कंसल एक रन खरबो आमी browser यर भीतो रने रन खरबोना Can we do that of course we can to do that we should go to this folder this means a demo folder एर पर रान खरान नो एर कोथा आसे lesson 3 और मोद दे demo जायास ते न so cd दे .d दे बेके आशची कोथा आसी अबर बेके जाई कोथा आसी cd lesson 3 lsd आ देखलाम की कियासे आम शराश्वरी की कुर्भा बुलसी जए शराश्वरी की शरी ओर्ण्वरी की कोथा बुलसी नot वया इ Ginger and you can see first a a-line test 10 10 true so first data test 10 10 true so what does it mean it means that we can execute any js file from the terminal if we have node.js installed in our computer how about this execution can we run this let's say so i'ma there j chilo async await promise as i learned to the chilo it is chilo kohon browser remote take can we run this inside of the terminal of the computer yes we can as i said we can run any js via node js so we'll go back and we go back to the async js right async js and we want to run the async await promise and this one is running inside of the terminal not in the browser you can say so happens you know j homework to homework to some other j example glass say try to run these examples from your terminal change this and run again yes so that's the hello world for our node.js see you in the next video assalamualaikum so you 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 you